हलो दोस्तों स्वागत हाँ स्वाविक आप फिर से हमारे स्यूटूब चैनल आर्भी ओटो मॉयल पर तो आज किस वीडियो पे मैं आप लोग को होंडा स्पी 125 के सभी कलर ओप्संस दिखाने वाला हूँ किस वाइक पे दोस्तों आप लोग को कौन-कौन से कलर ओप्संस देखने को मिलते हैं इसके अला दोस्तों बता दो कि यह जो बाइक से यह सबसे लेटेश्ट E20 मॉडल है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं E20 की स्टिक रिंग बागी दोस्तों इन बाइक का आप लोग को क्या कुछ on-road pricing देखने को मिल रहा है उसके बारे में भी आज किस वीडियो पर हम लोग बात करेंगे तो चलिए बो हम लोग इस वीडियो को श्टार्ट करते हैं आप सबसे पहला जो कलर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों ये ग्रे कलर है जिस पे दोस्तों आप लोग को पूरा जो बाइक का paint है ये आप लोग को ग्रे कलर पर देखने को मिलेगा बागी दोस्तों बाइक पे जो आप लोग को यहाँ पर जाए Honda का 3D logo लोगो और यहाँ पर आप लोगो, SP125 की स्टिकरिंग दी गई है, बाकी दोस्तों, रेइर की तरब आप लोगो कोई भी ग्राफिक्स नहीं दिया गया है, लेकिन बाइक का जो ग्रेब रहल है, ये दोस्तों आप लोगो फुली ब्लेक लर में दिया गया है, तो ये जो ग्रेक अब लोग को अच्छे खासे ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे जैसे दोस्तों सबसे पहले अगर आप लोग को हंडा का प्रपर 3D लोगो दिया गया है उसके नीचे आप लोग को ग्राफिक्स भी दी गई है साथे साथ दोस्तों अगर आप लोग इस बाइक का टैंक देखे तो इस पे जो आप लोग को ग्रीन और ग्रे कलर का ग्राफिक्स और SP125 की भी ग्राफिक्स दीगे यह बागी दोस्तों इस बाइक का जो सीट पैनल है यहाँ पे भी दोस्तों आप लोग को ग्रीन और ग्रे कलर का ग्राफिक्स देखने को मिल रहा है इसीछ साथ अगर मैं आप लोग को इस वाइशार दिखाओं तो इस पे भी दोस्तों आप लोग को green और grey colour के graphics देखने को मिलते हैं बागी दोस्तों इस वाइशार जो paint है यह दोस्तों आप लोग को blue colour में देखने को मिलेगा तो ये जो color option है दोस्तों ये Honda SP125 का सबसे attractive color है अब हम लोग बढ़ते हैं SP125 के थर्ड color option की और तो ये दोस्तों लगबग आप लोग को red type में देखने को मिलेगा जो कि इसका दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर देखे तो यहाँ पर भी आप लोग को grey और red color का यहाँ पर दिया गया है graphics इसके अलावा दोस्तों इसका अगर आप लोग टैंक पे देखें तो यहाँ पे भी दोस्तों आप लोग को ग्रे और रेड कलर के अच्छे खासे ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं इसके साथ दोस्तों इसके मैं आप लोग को ग्राफिक्स के बारे मताऊं तो वाइजर पे दोस्तों आप लोग को वाइट और ग्रे कलर का दिया गया है बागी दोस्तो अगर आप लोग इस बाइक का भी टैंक देखे तो यहाँ पे भी आप लोग को होंडा का लोगों के साथ जो है ग्राफिक दिया गया है बागी टैंक पे भी दोस्तों आप लोगो white color के साथ जा है gray color का आप लोगो graphics देखने को मिल रहा है जो कि seat का उल तक आप लोगो इस पे graphics देखने को मिल रहा है बागी दोस्तों features वगरे तो आप लोगो सभी में similar ही देखने को मिलते हैं और इसके अलावा दोस्तों आप लोगो एक ये और color option देखने को मिलता है जो कि अभी फिलाल showroom पे available नहीं है बागी दोस्तों अब आप लोग बताएं कि आप लोगो इन सभी color option में से कौन सा color option आप लोग को सबसेदा पसंद आया है बागे दोस्तों यहाँ पे मैं आप लोग को इन बाइक के pricing के बारे मताऊं तो लाग बाराजार रुपए के आसपास में on road देखने को मिलता है तो इस वीडियो को भी दोस्तों अब हम लोग फिलाल end करते हैं आई होप आप लोग को यह जो वीडियो है यह आप लोग को पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देजेगा चैनल पर अगर आप लोग पहली बारा आया है तो चैनल को सबस्क्राइब भी कर देजेगा तो इस वीडियो में दोस्तों फिलाल इतना ही है मिलते एंगले वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम और अल्सो रैड से